नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करें FUTURE RETAIL के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकता है, और अभी आपको इस शेयर में एक लोअर सर्किट देखने को मिला, उसके पीछे का क्या कारण है, सारा हम आपके लिए गाइस बिल्कुल क्लियर कर देंगे। सो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत बकवास है गाइस। कंपनी का स्टॉक एक तो ओवरबॉट जोन में और एएसएम की रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी की annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement सारे के सारे नेगेटिव में गाइस। कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर भी बहुत ज़्यादा खराब है गाइस। सो गाइस, आप देख सकते हैं इस शेयर में आपको पहले एक अपर सर्किट देखने को मिला और उसके बाद फिर से आपको इसमें लोअर सर्किट देखने को मिला। तो गाइस, हम आपको पिछले कई महीनों से ये समझा रहे हैं गाइस कि यहाँ पे जो है डंपिंग हो रही है गाइस इस शेयर में। आप लोग उन लल्लू लाल यूट्यूबर्स की बातों में मत आइए जो आपको कह रहे हैं कि यहाँ पे आपको बहुत तगड़े रिटर्न, मल्टीबैगर रिटर्न देखने को मिलेंगे गाइस। आपको इस शेयर में ऐसे कोई भी जो है रिटर्न देखने को नहीं मिलेंगे। ये शेयर बहुत ज़्यादा फंडामेंटली वीक स्टॉक, स्टॉक है गाइस और इस स्टॉक में आपको कोई भी जो है रैली देखने को नहीं मिलेगी। और ऊपर से गाइस इस शेयर की जो डीलिस्टिंग की बात है वो भी बहुत ज़्यादा मार्केट में फैल रही है गाइस। और आपको पता है इस पर कितना ज़्यादा आरोप लगे हैं इसके प्रमोटर्स पे, जो इसके बैंक लेंडर्स हैं उन्होंने कहा है जो FUTURE RETAIL और फ्यूचर ग्रुप के ओनर्स हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है फाइनेंशियल में झोल झाल किया है। अमेज़न ने भी इनके खिलाफ जो है केस दर्ज किया है और आपको पता है रिलायंस ने भी इनके साथ अपनी डील जो है कैंसिल की है। सो गाइस, मैं आपको यही कह दूं, जो कंपनी खुद के लिए प्रॉफिट नहीं बना सकती वो आपके लिए क्या प्रॉफिट बनाएगी, इसका कुछ नहीं होगा गाइज। लास्ट में इसके जो एसेट्स हैं उन्हें जो है बेचना ही पड़ेगा कंपनी को, जिससे आप लोगों जो छोटे मोटे रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उन्हें कोई फ़ायदा नहीं होगा, आप लोगों को बस नुकसान होगा। अगर ये कंपनी डीलिस्ट होती तो आप लोगों को कोई पैसा नहीं मिलेगा, क्योंकि कंपनी की जो बुक वैल्यू वो माइनस में शेयर की, इसकी वजह से आपको एक रुपया भी नहीं मिलेगा। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा गाइस कि आप इस शेयर से जो है टाइम रहते रहते निकल जाइए। इस शेयर में आप लोग मत बैठिए गाइस, इस शेयर में आपको बहुत ज़्यादा नुकसान झेलने को मिलेगा, कोई भी प्रॉफिट आपको इस शेयर में देखने को नहीं मिलेगा। आपको हमने पचास रुपये के भाव में भी कहा था कि इस शेयर से निकल जाइए। FUTURE RETAIL कोई भी काम का स्टॉक नहीं है, इस स्टॉक में बस आपको जो है पेन देखने को मिल गई और कुछ नहीं गाइस। तो अभी भी कह रहा हूँ गाइस, टाइम आपके वहाँ है, जैसे ही मौका मिले इस शेयर से निकल जाइए और कोई भी फ्रेश पोजीशन इस शेयर में बनाने की मत सोचना, वो आपके लिए एक सुसाइड होगा गाइस। अगर आप इस शेयर में जो है फ्रेश पोजीशन बनाने की सोचेंगे तो मेरी आपको यही राय रहेगी, जब भी मौका मिले इस शेयर से निकल जाइए, इस शेयर में आपका पैसा बर्बाद होगा गाइस। तो गाइस हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।